तो स्वागर दोस्तो मैं हूँ आपके साथ आर्क डिखने के लिए कुछ इस प्रकार से दोस्तो आप भी अपने किसी भी रियल मी ओपो की डिवाइज में दोस्तो आपको बताऊंगा कैसे सब प्रोसेस करना देखे किछ प्रकार से आपको पूरा लूक आपको देखने को मिर दोस्तो आईकॉंस लोके स्क्रीन सबी आपको आपको डिवाइज में अप्लाई करना है पूरा आपको व्यूड़ लास्ट देखने दोस्तो चले बुट स्टार्ट करने दोस्तो सबसे पहले दोस्तो आपको मैंने डिक्रिप्सन पार्ट में एक लिंक दिया है वह पर से हभ directly click करेंगे देन आप इस website पे चले आएंगे जहां पर से दोस्तों आपको अपने device के हिसाब से आपको link पे click करना है जैसे realme UI 2 realme UI 3 तो किछ इस परकार से दोस्तों मेरा device realme 2 पे based तो मैं उस option पे कर दूँँगा click करने बाद दोस्तों आपकी mega की website open हो जाएगी जहां पर से आपको इस theme को download कर ले लाएं download मैं कर लेता हूं दोस्तों उसके बाद देना आगना आपको save file पे कर देना है click आपको successfully आपके storage में save हो जाएगा then दोस्तों अब इसको आपको open करने के लिए अपना कोई भी साफना file manager open कर लेता है मैं अपना system file manager open कर लेता हूं दोस्तों दैन मैं चला जातों अपने download वाले folder पर दैन दोस्तों download वाले folder को मैं कर लेता हूं यहाँ पर से open आपको भी दोस्तों अपनी location देख लेने है कि आपने कहा पस अब उस आीस करूंगा क्लिक करूंगा क्लिक करने के ने बाद आपको धेकने को भीर है दिखने को प्रीटायल इसके पुरा परोसेस आपको धूरा थैटन से आयकोन, इसकों दिखने के लाएकोन तो यह सबसे भेहतरिन धैं मेरे को लगा दोस्तो A zo observed पूरा लुका आपको देखने को मिल जाएगा लोग स्क्रीन से लेकिंगे यहां पर सिस्टम सेडिंग सब्सक्राइब अब दोस्तों इसको पर्मानेट अप्लाइब करने के लिए दोस्तों यह एक ट्रीक है आपको गया करने है अपने थेम इस्टोर वाप्शन पर कर देना है दोस्तों यह आपके इंटरनेट की पर्मिसन डेना हो चुके है देन आपको कर देना एक पर मनेटली थेम अप्लाइ हो चुके है अब आप जब भी अपना थेम बदलना चाहते है ऐस उप्सन को एनेबल करिए मोबाइल नेड़को देन आप थेम को बदल सकते हैं सब्सक्राइब वीडियो को लाएं कि न भूले क्योंकि इस प्राट के वीडियो में लाता रहता हूं